So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत IOC के साथ हम करेंगे। IOC की अगर हम बात करें तो 169.05 रुपीज़ के अराउंड क्लोजिंग मिल जाती है। मॉर्निंग में स्टॉक ने अच्छा गैप अप बताया, अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर मिला, क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक बड़ी न्यूज़ इसमें आ रही थी एक्विजिशन से रिलेटेड, उसका इफेक्ट रहा। फिर स्टॉक में एक बड़े फॉल भी हमें देखने को मिले, दो रुपये पचासी पैसे के अराउंड शेयर यहाँ पर गिरा, बट उसके बाद स्टॉक ने अगेन एक रिकवरी बता दी है। रेड एंड पच्चीस पैसे तक के ही रिटर्न यहाँ पर हमें देखने को मिले। न्यूज़ की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो Indian Oil Corporation Limited, the company made acquisition securing a hundred percent stake in Mercator Petroleum, MPL जिसे कहा जाता है, फॉर 154 करोड़। तो यहाँ पर एक सौ चौवन करोड़ में MPL को इन्होंने ख़रीदा है। मेरे, अ, यहाँ पर अगर देखें तो इसके एक्विजिशन के कारण ही स्टॉक में आज बुलिशनेस नजर आई और स्टॉक मॉर्निंग में भी अच्छा बढ़ा और बाद में भी इसने अच्छे रिटर्न्स दिए और बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में आने वाले टाइम में भी, क्योंकि, अ, स्टॉक में वॉल्यूम अच्छा नज़र आता है। दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी देखने को मिला था और आज भी दो करोड़ के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू देखने को यहाँ पर मिला है। इसके लेवल्स डिस्कस करेंगे, बट उसके पहले हम और कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स को डिस्कस कर लेते हैं, जैसे HPCL, Hindustan Petroleum Corporation Limited, bonus dividend company दे रही है। डेट यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं, रिकॉर्ड डेट इसकी क्या होगी। पाँच सौ छप्पन रुपये के लेवल पे अगर आप देखोगे इसने क्लोजिंग दी बारह रुपये पचपन पैसे के अराउंड तक के अच्छे रिटर्न स्टॉक ने दिए, बेहतरीन तेजी स्टॉक ने आज बताई है। यहाँ पर ए शेयर बोनस कब देगा तो 21 जून 2024 से पहले आपको खरीदना होगा, तभी आपको वन इस टू टू का बोनस जो है वो मिल पाएगा। तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। इक्कीस जून 2024 इस डेट को आपको याद रखना है। यहाँ पर, अ, सेबी की ओर से फ़ाइन लगाया गया है कुछ कंपनीज़ के ऊपर, होम देख लेते हैं तो stock exchange imposed a total fine 34 lakh on oil refining and fuel marketing giant. तो इसमें HPCL है, HPCL के ऊपर भी ये फ़ाइन लगाया गया है, तो इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो HPCL के ऊपर भी यहाँ पर सेबी का फ़ाइन लगा है, इस न्यूज़ का कोई ज़्यादा बुरा इफेक्ट स्टॉक के ऊपर रहा नहीं। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की बात करें तो स्टॉक छः सौ पचपन रुपये बीस पैसे पे इसने क्लोजिंग दी। एक रुपये दस पैसे के राउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में एक तेज़ी रही। डेट यहाँ पर फिक्स हो गई है, आ, इसके dividend और बोनस की डेट यहाँ पर क्या होगी तो उसे हम डिस्कस कर लें। तो बिल्कुल यहाँ पर आप देखोगे BPCL has also fixed record date for determining The eligibility of shareholders participation in the bonus shares BPCL uh, bonus shares record date 2024 is June 22। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें 22 जून 2024 इसके बोनस की EX-DATE यहाँ पर फाइनल करी गई है। वन इस टू वन का बोनस कंपनी यहाँ पर देने वाली है, इसके ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें बोनस से रिलेटेड जो भी यहाँ पर डेट है वो फिक्स कर दी गई है, तो इसके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। तो BPCL भी यहाँ पर आज ज़्यादा बढ़त नहीं रही, बट मॉर्निंग में बढ़ा, फिर गिरा, फिर एक अच्छी रिकवरी स्टॉक ने बता दी। लेवल्स की डिस्कस कर लेते हैं, लेवल्स की बात हम कर लेते हैं। IOC में किन लेवल्स के ऊपर आपको फोकस रखना चाहिए और क्या लेवल्स हमने डिस्कस किए थे। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें जिन लेवल्स की हमने बात की थी उसके अराउंड सपोर्ट लेने की कोशिश की इसने, बट पूरी तरीके से सपोर्ट नहीं ले पाया। तो यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल स्टॉक में एक अच्छी बढ़त यहाँ से नज़र आ जाती है, फिर स्टॉक डाउन साइड की ओर सस्टेन करके अच्छे रिटर्न दिए, फिर यहाँ से फॉल रहा। तो हाईली चांसेस थे कि यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता था, बट वैसा नहीं हुआ। स्टॉक में ब्रेकडाउन आया, ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक ने यहाँ पर सस्टेन किया और सस्टेन करने के बाद स्टॉक में एक तेज़ी हमें देखने को मिल जाती है। तो इन चीज़ों के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पर अगर देखें इस ट्रेड लाइन का ज़्यादा बड़ा इफेक्ट स्टॉक के ऊपर रहा नहीं है, बट एक चीज़ आपको ध्यान देनी चाहिए कि यहाँ पर से स्टॉक में बढ़त रही है तो एग्जैक्टली इस पॉइंट से भी स्टॉक में एक अच्छी बढ़त देखने को मिलती है। और साथ ही अगर हम बात कर लें तो ये वाला जो लेवल है, ये लेवल भी काफ़ी हद तक आईएमपी इसके लिए इसमें रहने वाला है, क्योंकि ये लेवल से रेजिस्टेंस भी इसने यहाँ पर फेस किया है। स्टॉक में यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही और यहाँ से गिरावट रही, तो स्टॉक इन लेवल्स को अगर ब्रेक कर देता है अपसाइड की ओर तो यहाँ से और भी बेहतरीन मोमेंटम नज़र आ सकते हैं और भी एक बेहतरीन तेज़ी स्टॉक में नज़र आ सकती है। तो इन चीज़ों के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए, इन पॉइंट्स के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो बिल्कुल यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर ध्यान रखो। IOC में आपको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं अगर आप इन लेवल्स के ऊपर फोकस करते हो तो। वही अगर हम बात कर लें हमारे नेक्स्ट स्टॉक्स की, तो हम बात कर लेंगे यहाँ पर BPCL की। तो BPCL में 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो स्टॉक में बिल्कुल अभी भी थोड़े साइडवेज मोमेंटम है। हालांकि कुछ ब्रेकआउट्स के बाद स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, बट कहीं ना कहीं यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो इस रेंज को ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है अपसाइड की ओर। आज भी स्टॉक ने ब्रेक करने की कोशिश की बट डाउन आ गया, फिर ऊपर गया, फिर डाउन आया। तो ये रेंज अगर ब्रेक हो जाती है तो स्टॉक में एक अच्छी रिटर्न्स, एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है। आ, वही अगर हम बात कर लें तो डाउन साइड की ओर से भी कहीं ना कहीं ये स्टॉक जो स्टॉक है वो सपोर्ट यहाँ पर फेस करेगा। तो बिल्कुल यही जो पॉइंट है इसके ऊपर भी आप फोकस रखो। तो स्टॉक में एक एसेंडल टाइप ट्रायंगल जो है यहाँ पर बन रहा है। एसेंडल टाइप ट्रायंगल का ब्रेकआउट अगर अपसाइड की ओर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। साथ ही अगर हम बात कर ले हिंदुस्तान पेट्रोलियम की, तो उसे हम सर्च कर लेते हैं।
तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम की भी अगर हम बात कर लें तो बिल्कुल स्टॉक में आज एक ब्रेकआउट मिला। आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स दिए। शेयर में हम पिछले कुछ टाइम से पॉजिटिव थे ही थे और यहाँ पर अगर देखिए इसने इस रेंज को काफ़ी अच्छी तरीके से ब्रेक किया है, इस लेवल को इसने ब्रेक किया है और आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिए। यहाँ पर अगर देखें स्टॉक गिरा, फिर यहाँ से ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर अगेन सस्टेन करके एक अच्छी रैली स्टॉक में यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है। इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाए।